सभी प्यारे विद्यार्थियों को गुड मॉर्निंग। जैसे कि हमारी जो साइंस की क्लास थी उसके अंदर आज दूसरा पार्ट है। इसके अंदर हम क्वेश्चनों की चर्चा कर रहे हैं जो महत्वपूर्ण है परीक्षा की दृष्टि से। तो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, फटाफट इसका आंसर दीजिए। क्वेश्चन है, निम्न में से भोजन तथा वायु का उभयनिष्ठ मार्ग, भोजन तथा वायु के लिए उभयनिष्ठ मार्ग कौन सा है? ग्रसिका है, ग्रसनी है, यवला है या आमाशय है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा प्यारे विद्यार्थियों option number option number B, option number B right answer हो जाएगा इसका, ग्रसनी। ग्रसनी क्या है? भोजन तथा वायु का उभयनिष्ठ मार्ग, ग्रसनी को उभयनिष्ठ मार्ग कहते हैं। यहाँ पर आपसे ऐसे पूछ रही कि क्या ग्रसनी में पाचन की क्रिया होती है? तो पाचन की क्रिया नहीं होती है, ग्रसनी के अंदर पाचन की क्रिया नहीं होती है। ग्रसनी केवल क्रमांकुचन गति करती है। ग्रसनी कैसी गति करती है? क्रमांकुचन। आपसे पूछ ले कि ग्रसनी कैसी गति करती है तो क्रमांकुचन, क्रमांकुचन ग्रसनी गति करती है, क्रमांक क्रमांकुचन, क्रम से संकुचित होती रहती है, जिसके कारण क्या होता है अपना इस प्रकार से एक नलिका होती है और ये क्रम से संकुचित होती रहती है, बढ़ती घटती रहती है, छोटी बड़ी, जिससे भोजन नीचे प्रवेश करता रहता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर दो, निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम्स स्टार्च को माल्टोज में परिवर्तित करता है? कौन सा एंजाइम है स्टार्च को माल्टोज में परिवर्तित करता है? टाइलिन, सुक्रोज, माल्टोज और उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसके अंदर राइट आंसर हो जाएगा टाइलिन। कौन सा हो जाएगा? टाइलिन है। टाइलिन क्या करता है? स्टार्च को माल्टोज में परिवर्तित करता है। दूसरा एक कंडीशन और है इसके अंदर, टाइलिन को लार एलाइमेज सॉरी लार एमाइलेज के नाम से भी जाना जाता है। लार एमाइलेज, लार एमाइलेज के नाम से किसको जाना जाता है? टाइलिन को। और टाइलिन स्टार्च का पाचन करता है। आपसे पूछ ली कि टाइलिन किसका पाचन करता है, तो ये स्टार्च का पाचन। टायलिन स्टार्च का पाचन करता है। स्टार्च को माल्टोज में भी परिवर्तित कौन करता है? टायलिन। किसके द्वारा? पाचन के द्वारा। चलिए नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन, एपिग्लोटिस का कार्य है। एपिग्लोटिस का क्या कार्य है? यह आंत में क्रमांकुचन का नियंत्रण करता है। यह भोजन को श्वसन नली से जाने से रोकता है। भोजन को श्वसन नली में जाने देता है। उपयुक्त सभी। बताइए। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह भोजन को श्वसन नली में जाने से रोकता है। भोजन को श्वसन नली में जाने से रोकता है। एपिग्लोटिस घाटी ढक्कन भी कहते हैं। इसका दूसरा नाम क्या है? घाटी ढक्कन। घाटी ढक्कन जो अपना भोजन है वो श्वसन नली में जाने से रोकता है। और आपसे पूछ ले कि एपिग्लोटिस कहाँ पर उपस्थित होता है, तो ये श्वसन नली पर उपस्थित होता है। ये श्वसन नली पर, श्वसन नली पर उपस्थित, कहाँ पर उपस्थित होता है? श्वसन नली पर। चलिए अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिए। प्रोटीन का पाचन सर्वप्रथम कहाँ पर होता है? प्रोटीन का पाचन सर्वप्रथम कहाँ होता है? ग्रसिका में, ग्रसनी में, आमाशय में, छोटी आंत में। तो यहाँ से सही आंसर हो जाएगा option number C. Option number C बिल्कुल सही है कि सबसे पहले प्रोटीन का पाचन कहाँ होता है? आमाशय में होता है। और जैसे ही भोजन आमाशय में प्रवेश करता है तो जठर ग्रंथियों द्वारा जठर रस का स्राव होता है। जैसे ही आमाशय में भोजन प्रवेश करता है तो जठर ग्रंथियों द्वारा जठर रस, जठर रस का स्रावण होता है। और सर्वप्रथम प्रोटीन का पाचन कहाँ होता है? आमाशय में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है पेप्सिनोजन को पेप्सिन में बदलता है। यहीं पे लिखता हूं मैं, पेप्सिनोजन को पेप्सिन में बदलता है। क्वेश्चन आपको दिख रहा है, ऑप्शन लिख देता हूं मैं आपके लिए। ऑप्शन है रेनिन, दूसरा गैस्ट्रिक लाइपेज, गैस्ट्रिक लाइपेज, ये पहला ऑप्शन, ये दूसरा ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन है H C L hydrogen chloride और चौथा है नन, कोई नहीं। क्वेश्चन है पेप्सिनोजन को पेप्सिन में कौन बदलता है? तो यहाँ से सही आंसर हो जाएगा option number C H C L. Pepsinogen को पेप्सिन में कौन बदलता है? एच सी एल। जो एच सी एल होता है वो भोजन को, जो अपना भोजन होता है उस भोजन को अम्लीय माध्यम भी देता है कि अम्लीयता कौन देता है? एच सी एल देता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे का क्वेश्चन सोल्व करना। चलिए दीजिए आंसर। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्या है? तो इसका एम जी ओ एच का whole twice, M G O H का whole thrice, C A O H का whole twice, C A O H का होल थ्राइस। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा option number A. Option number A बिल्कुल सही है। एम जी ओ एच का whole twice milk of magnesia, magnesium hydroxide भी कहते हैं इसको, magnesium, magnesium hydroxide, magnesium hydroxide या मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। इसका क्या उपयोग किया जाता है? तो इसका उपयोग है अम्लीयता को दूर करना। आपसे पूछ ले कि मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का क्या उपयोग है, तो अम्लीयता को दूर करना, अम्लीयता को दूर करने के लिए मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का उपयोग किया जाता है। Next question, H C L plus M G O H two का होल ट्वाइस, फिर रिएक्शन है, आगे प्रोडक्ट बन रहा है M G C L two plus H two O एक है। ये कैसी रिएक्शन है, कैसी अभिक्रिया है? उष्माक्षेपी है, उष्माशोषी है, उदासीनीकरण है या मंद अभिक्रिया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number, option number C. ये एक उदासीनीकरण अभिक्रिया है जो तीव्र गति से संपन्न होती है। कैसी है? उदासीनीकरण अभिक्रिया है जो एक तीव्र गति से संपन्न होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए। कौन सा प्रोटीन पाचक एंजाइम्स हैं? कौन सा प्रोटीन है वो पाचक एंजाइम है? Lipase, amylase, maltose, trypsin.
तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ट्रिप्सिन। जो ट्रिप्सिन है वो एक पाचक एंजाइम है। ट्रिप्सिन क्या है? एक पाचक एंजाइम है। ये किसका पाचन करता है? प्रोटीन का। प्रोटीन का पाचक एंजाइम, पाचक एंजाइम है ये। और रेनिन भी एक प्रोटीन का पाचक एंजाइम है। यहाँ पर रेनिन नहीं आया, लेकिन रेनिन ऑप्शन में आ जाए रेनिन, तो रेनिन भी क्या है? प्रोटीन का पाचक एंजाइम। मान लीजिए ट्रिप्सिन की जगह पर रेनिन होता तो रेनिन भी क्या करता है? प्रोटीन का पाचन। चलिए, और ये जो रेनिन है वो जो माँ का दूध के अंदर केसीन होता है, माँ के दूध में, माँ के दूध में जो केसीन होता है उस केसीन को चेंज करता है पैराकेसीन में, पैराकेसीन में, पैराकेसीन में चेंज करता है कौन? रेनिन। रेनिन एक प्रोटीन का पाचक एंजाइम है जो माँ के दूध के अंदर जो केसीन होता है उसको पैराकेनिन में चेंज, सॉरी पैराकेसिन में चेंज करता है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। ग्रहणी निम्न में से किसका भाग है? ग्रहणी किसका भाग है? बड़ी आंत, छोटी आंत, आमाशय, ग्रसनी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, छोटी आंत। ग्रहणी किसका भाग है? छोटी आंत का भाग है। किसका भाग है? छोटी आंत का। आपसे पूछ ले कि शरीर में सर्वाधिक पाचन की क्रिया कहाँ संपन्न होती है? तो सर्वाधिक पाचन, सर्वाधिक पाचन की क्रिया छोटी आंत में, सर्वाधिक पाचन की क्रिया छोटी आंत में। और छोटी आंत में सर्वाधिक किसका पाचन होता है? तो कार्बोहाइड्रेट का, कार्बोहाइड्रेट का सर्वाधिक पाचन होता है छोटी आंत में। और छोटी आंत के अंदर अग्नाशय रस और पित्तरस दोनों आकर के मिलते हैं। छोटी आंत में अग्नाशय प्लस पित्तरस दोनों आकर के मिलते हैं कहाँ पर? छोटी आंत में। और छोटी आंत के भाग के अंदर कौन कौन सी ग्रंथियां जुड़ी होती हैं? तो ग्रहणी में ब्रूनर ग्रंथियां पाई जाती हैं। जो छोटी आंत का ग्रहणी भाग है उसके अंदर कौन सी ग्रंथियां पाई जाती हैं? ब्रूनर ग्रंथियां। कौन सी ग्रंथियां? ब्रूनर ग्रंथियां। तो ग्रहणी से संबंधित हमने क्या क्या चीज़ देखी?
ग्रहणी निम्न में से किसका भाग है? छोटी आंत का भाग है। पहली कंडीशन, पहला क्वेश्चन है कि ग्रहणी किसका भाग है? तो छोटी आंत का। सर्वाधिक पाचन भी छोटी आंत में। और ये किसका पाचन करता है सबसे ज़्यादा? तो सबसे ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है। इसके अंदर कौन कौन से रस आते हैं? तो अग्नाशय रस और पित्तरस दोनों आकर के कहाँ मिलते हैं? छोटी आंत में मिलते हैं। और छोटी आंत का ही भाग है ग्रहणी। और ग्रहणी के अंदर क्या आके मिलता है? ब्रूनर, सॉरी ग्रहणी के अंदर क्या पाया जाता है? ब्रूनर ग्रंथियाँ। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अंतिम क्वेश्चन है, क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है, ऑप्शन मैं आपको बता देता हूँ। निम्न में से कौन सा वसा पाचक एंजाइम्स हैं? वसा के पाचक एंजाइम, पहला ऑप्शन ट्रिप्सिन, दूसरा ऑप्शन रेनिन, तीसरा एमाइलेज, एमाइलेज और चौथा लाइपेज। बताइए, अभी मैंने बताया था वसा का पाचन एंजाइम कौन, पाचक एंजाइम कौन सा है? तो उससे पहले अपन ने प्रोटीन का देखा था, अभी की बार किसका पूछ लिया? वसा का। तो रेनिन देखते टिक नहीं करना है, रेनिन मैंने किसका बताया था पीछे। चलिए इसका आंसर हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा आपका लाइपेज। सही आंसर क्या है? लाइपेज वसा पाचक एंजाइम है जो वसा को किसमें बदलता है? वसीय अम्ल और ग्लिसरॉल में परिवर्तित करता है। लाइपेज है वो वसीय अम्ल, वसीय अम्ल व ग्लिसरॉल में परिवर्तित करता है। किसमें परिवर्तित करता है? ग्लिसरॉल में। चलिए आज के क्वेश्चन आपको अच्छे लगे हों तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद आपको। Thank you so much, take care, bye bye. फिर मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.